अस्सलाम वालेकुम, welcome to my new cooking channel food lovers. आज मैं आप लोगों से नाश्ते की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। नाश्ते में चूँकि सब लोग अंडा खाना पसंद करते हैं, कुछ Omlate खाना पसंद करते हैं, कुछ फ्राई एग खाते हैं, वो तो नॉर्मली यूज़ होते ही रहते हैं। लेकिन मैं आप लोगों से जो आज शेयर करने जा रही हूँ वो बहुत यूनिक स्टाइल में है, जिसे बोलेंगे हम Pizza Egg. जिसके लिए हमें इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है। ये दो मेरे पास अंडे पड़े हैं, नमक है, काली मिर्च है, थोड़ा सा ऑयल है और उसके बाद एक टमाटर है जिसको हमने पील करके रख लिया है, यानी कि उसके छिलके उतार लिए हैं। और साथ ही हमारे पास थोड़ी सी शिमला मिर्च पड़ी है। इसे हम छोटे छोटे बारीक क्यूब्स में काट लेंगे, फिर उसके बाद इसको फ्राई करेंगे। चलिए तब तक मैं क्यूब्स में शेप दे दूँ इसे। कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई, इसको एक बाउल में ऐड कर देते हैं। वेजिटेबल्स हमने कटिंग की थी वो इसके अंदर ऐड कर रहे हैं। पहले आपने अंडे को अच्छी तरह से बीट कर लेना है ताकि कोई अंडा ख़राब हो तो उसको हम रिमूव कर सकें। ये हाफ टेबल स्पून मेरे पास सॉल्ट है, वो ऐड करेंगे, लेकिन आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। ये काली मिर्च है। सिर्फ इसके अंदर दो ही इंग्रेडिएंट जाएंगे, ज़्यादा नहीं। अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा ऑयल इसमें डाल के इसे ना गर्म होने देंगे, थोड़ा सा डालेंगे, ज़्यादा नहीं। ये वो मिक्सचर है जो हमने रेडी किया था, हम इसमें सॉस पैन में ऐड करते हैं, फ्राई पैन में। हमारा अंडा हमारा रेडी हो गया, इसे हम भी प्लेट में निकालते हैं, फिर आपको इसकी फाइनल। ओके गाइस, फाइनली हमने अपना पिज़्ज़ा अंडा बना लिया है। आप देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत लग रहा है और मैं बिल्कुल आपको श्योरिटी के साथ कह सकती हूँ कि बच्चों को बहुत ही पसंद आया, क्योंकि ये मेरा भी फेवरेट है। चलिए नेक्स्ट अंडे की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट रेसिपी है हमारी Fish Egg. अब आपने बताना है कि आपको ये ज़्यादा अच्छा लगा है या Fish Egg पसंद आया। ओके गाइज, नेक्स्ट हमारी जो रेसिपी उसके लिए हमने इंग्रेडिएंट रेडी कर लिए हैं। ये हमारे पास अनियन है चॉप की हुई, साथ ही इसमें थोड़े से टमाटर हैं जो हमने बारीक स्लाइसेस में उसमें काट लिए हैं, और साथ ही हमारे पास हरी मिर्च है और थोड़ा सा हरा धनिया है। अब इसको हमने सबसे पहले जो वेजिटेबल्स होंगी उसको एक बाउल में मिक्स करना है, उसके बाद इसमें अंडे ऐड करने हैं। चले हम अंडे ऐड करते हैं। नमक ऐड करने लगे हैं, ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितना आपको पसंद है। तेज़ है तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं, आप कम खाते हैं तो कम डाल सकते हैं।
और ये हमारे पास सुर्ख मिर्च पड़ी हुई है, वो ऐड करते हैं। थोड़ा सा स्पाइसी अच्छा लगता है। इसको जल्दी से मिक्स कर मिक्सअप कर लेते हैं। फिर मिक्सचर हमारा रेडी है, इसको हम तवे पर डालते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्लीज़ मेक श्योर कि आपका फ्लेम बिल्कुल स्लो है। इसे बिल्कुल स्लो फ्लेम पे हमने पकने के लिए रख देना है। अगर फ्लेम इसका ज़रा भी हाई हुआ तो अंडा नीचे से जल जाएगा और ऊपर से कच्चा रह जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत स्लो हैंड से हमने इसे बिल्कुल बिल्कुल स्लो हैंड से हमने इसे फोल्ड करना है। सारा काम इसका सिर्फ फोल्ड करने का ही है। ख्याल रखें कि ये फोल्ड करते हुए आपसे टूट ना जाए और इसको हल्का हल्का सा ऊपर से प्रेस करते रहें ताकि अंदर इसके जो वेजिटेबल्स हैं वो अच्छी तरह से ना पक जाएं। इसका एक्स्ट्रा जो पानी है, अब हमने इसको पीसेस की शेप में काट लेना है। ये देखें माशाल्लाह इतना अच्छा लग रहा है देखने में, खाने में किस तरह का होगा। आपने ये रेसिपी घर में ज़रूर ट्राई करनी है और मुझे ज़रूर बताना किस तरह। ओके गाइस, देखें हमने दूसरा अपना जो Fish Egg रेडी किया है वो भी आपके सामने है। स्लाइसेस देखें कितने अच्छे इसके कटिंग की शेप में आके कितने अच्छे लग रहे हैं। आप भी इसी तरह बनाइएगा, बिल्कुल इसी रेसिपी को फॉलो करके इंशाअल्लाह ताला आपका भी बहुत अच्छा बनेगा। और ये दूसरा एग जो हमने पहले रेडी किया था Pizza Egg, इसको भी देखें। अब दोनों आपने दोनों को देख के मुझे बताना है कि कौन सा अच्छा ज़्यादा बना है, फिर आपने ट्राई भी करना है। चले मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आपका और मेरा हामी नासिर रहे। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा और कमेंट्स भी कीजिएगा। खुदा हाफिज़।